तो फ्रेंच आज ятम बनाने वाले हैं आलो की बहुती मज़ेदा सबजी ये खाने में बहुती केस्टी लगती है और बनती बहुती सौप्ट है और इसे बनाने का तरीका तो बिल्कूल आसान है तो चलिए जलिशी शुरु करते इसे बनाना उससे पहले हलो दोस्तों मैं हूं सिमा आपका स्वागत है मेरे चैनल में इसे बनाने क्ली मैं आपर दो कुछह आलू लिये हैं इन्हें अच्छे से काटकर और धोलिया हैं और साथ में लिए आधी कोटोरी चने की दाल इसे दो घंटे के लिए भिगो दिया था अब हम एक मिक्सी जाल लेंगे उसमें आलू के पिसको डाल देंगे और साथ में चने की दाल को भी डाल देंगे और एक हरी मिश डालेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना के त्यार कर लेंगे पेस्ट हमारा बन के त्यार है इसे एक बतर में निकाल देंगे आदा चमच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आदा चमच नमक डाल देंगे इन सब को अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम थोड़ी दे साइड में रख देंगे अब मैंने यहापे ओवन लिया है इसकी जगा आप कोई सब स्टीम करने का बरतन ले सकते हैं एक ग्लास पानी डालेंगे प्याज को इस तरह से काट के डालेंगे पान से छे लसुन की कलिया डालेंगे जिसे हमने प्याज को कटाए उसी तरह से टमाटर को भी काट के डालेंगे दो से तिर साबूत लाल मिश डालेंगे एक तेज पता डालेंगे एक चमच साबूत देने डालेंगे और कुछ खड़े मसाले डालेंगे एक चमच कच्चा जीरा डालेंगे और साथ में एक चमच हम काली मिश डाल देंगे ये सबी मसाले डालने के बाद ओवन को हम गेस के ओपर चड़ा देंगे अब हम एक ठाली लेंगे उसे तेल से अच्छी से ग्रिस करके ओवन के अंदर ठाली को रख देंगे और हमने जो पेस्ट बनाए हैं वो थाली के अंदर चम्मच की सायता से अच्छे से फिला लेंगे इसे हमें 5-6 मिनिट के लिए इस्टिम करना है 5 मिनिट बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि अच्छी तरह से इस्टिम हो चुका है इसे हम बाद निकाल के ठंडा कर लेंगे और यहाँ पे हमारे मसाले प्यास टमाटे यह भी अच्छे से पक चुके हैं इन्हें हम बाद निकाल लेंगे इन सभी को मैंने एक चन्नी में अच्छे से चान लिया था और इस पानी को हो में फेकना नहीं है इसे हम ग्रेवी में इस्तिमाल करेंगे और उन सभी मसालों का इस तरह से पेस्ट बना के तयार कर लिया है तो सभी मसालों का ठंडा होने के बाद उनका पेस्ट बनाना है और यहाँ पे यह भी हमारा अच्छी से ठंडा हो चुका है इनके पीस कट करने के बाद यह बहुत ही आसानी से निकलाते है तो फ्रेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह पीस बहुत ही अच्छी तरह से बनके त्यार हुए है अब हमें गेस पर कड़ाई रखने हैं उसमें एक बड़ा चमच तेल डाल देंगे और एक चुटकी हींग डालेंगे और हमने जो मसालों का पेस्ट बनाया है वो डाल देंगे इस मसालों को हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे थोड़ी देर मसालो को भूणने के बार, इसे हम आदा चमच हल्दी पॉड़र डालेंगे, एक चमच लालमिष पॉड़र डालेंगे, एक चमच धनिया पॉड़र डालेंगे, स्वाद अनुसा नमागेट कर देंगे इन सबी मसालो को हम पेस्ट के अंदर अच्छी से मिला लेंगे अब हमें इन मसालो को तब तक भूरना है जब तक की ये मसाले तेल नहीं छोड़ देते मसाला हमारा पक्ये तयार हो चुका है हमने जो चान के पानी निकाला था वो डाल देंगे ये पानी हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमने सारे मसाले इसी पानी में भूने थे इन सारे मसालों का फ्लेवर पानी में आ चुका है इसलिए हम उसी पानी का यूज़ करेंगे अब इस ग्रेवी को हम अच्छे से उबालाने तक पका लेंगे ग्रेवी के अंदर अच्छे से उबाला चुक है हमने जो पीस कट किये थे वो डाल देंगे अब इसे हमें 2-3 मिंडी के लिए अच्छे से पकाना है जब तक ये सबजी थोड़ी ठीक नहीं हो जाती तो फ्रेंस अगर आप चाओ तो आलू और चने की डाल के पेटर को आप अलग से भी स्टीम कर सकते हो लेकिन अगर हम ये सबजी इस तरह से बनाएंगे तो ये जल्दी से बनके तयार हो जाती है सबजी हमारी काफी ठीक हो चुकी है इसमें हम एक चमच उपर से कसुरी मेथी डाल देंगे इससे है सबजी का स्वादे वो बहुत ही अच्छा आएगा तो हेना फ्रेंस बहुत ही आसान तरीका ये सबजी बनाने का ये सबजी आपको दिखने में तो अच्छी लग रही होगी लेकिन ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनके तयार हुई है ये सबजी हमारी बनके तयार हो चुके इसी स्टेश पे हम गेस को बन कर देंगे तो ये लिजे फ्रेंस अगर आपके गर में कोई सबजी ना हो तो ये सबजी आप आसानी से बना सकते हो बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का और इसका स्वादे वो आपका भी भूलना पाओगे और जीने भूख न हो वो भी इस सबजी को देखकर खाने बेट जाएगा तो फ्रेंस एक बार जोशी ट्राइ करना इस रेसिपी को और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक काना शेय काना और स्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं एक नएसिपी के साथ